हेलो नमस्कार साथियों, मैं सोहन स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल ApniRishiPranali Stenography पे। आज अपना डे 11 है, वैसे तो 10 ही है क्योंकि एक दिन अपन ने बीच में स्किप कर दिया था, के लिए सॉरी। अपन ने देख रहे थे स्वर, तो स्वर अपन ने पढ़े नहीं है, अभी अपन ने शुरुआत की है। धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप मैं आपको बता रहा हूं कि स्वर अपन कैसे पढ़ेंगे और कैसे स्वर का प्रयोग किया जाएगा। तो उससे पहले मैंने आपको कुछ चीजें बताई हैं। पहली चीज थी कि टोटल अपने ऋषि प्रणाली में व्यंजन कितने होते हैं, व्यंजन की डायरेक्शन कितनी होती है, दो दिशाएं होती हैं और प्रत्येक दिशा में मैंने आपको स्थान बताए हैं। तो प्रत्येक दिशा में स्थान कितने होते हैं, तीन स्थान होते हैं और उन स्थानों के अनुसार ही हम क्या करेंगे, स्वरों का प्रयोग करेंगे। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की शानदार जबरदस्त क्लास के साथ में। उस क्लास का नाम है स्वरों का व्यंजनों के साथ में प्रयोग कैसे किया जाए। तो अपन पेन का कलर थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। यहां पे ध्यान रखना, स्वरों का प्रयोग करने के लिए अपन को एक सारणी बनानी होगी, ए, ए और ई। ध्यान रखना, किताब में जो स्वर दिए गए हैं वो अलग है, यदि वो पढ़ोगे तो हो सकता है आपके कभी समझ में आए या नहीं आए, लेकिन जो स्वर मैं आपको पढ़ाऊंगा वो स्वर आजीवन आपके दिमाग के अंदर क्या हो जाए, हो जाएंगे, फिट हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, फिट हो जाएंगे। तो अपन ने क्या किया, दो दिशाएं बनाई थी। पहली दिशा का नाम था बिफोर, दूसरी दिशा का नाम था आफ्टर। स्थान बनाए थे तीन, पहला, दूसरा और तीसरा। ध्यान रखना, ई तो बड़ा ई भी हो सकता है, ए तो आई भी हो सकता है। अभी जो स्वर मैंने आपको बताए हैं, कितने स्वर बता दिए, पांच स्वर बता दिए। कितने स्वर, पांच स्वर। और ये डिफाइन होते हैं एक छोटे से बिंदु से। किससे डिफाइन होते हैं, एक छोटे से बिंदु से। उदाहरण के लिए मैं यहां पे कुछ नियम लिख रहा हूं, यदि वो नियम आप याद कर लोगे, क्योंकि जो नियम मैं बताता हूं वो नियम आपकी खोपड़ी के अंदर, आपके दिमाग के अंदर डायरेक्ट क्या होते हैं, फिट होते हैं। क्या होते हैं, फिट होते हैं। तो पहला नियम यहां पे क्या कहता है कि यदि स्वर पहले आता है, पहले आता है। तो आंसर तो यही पे आ गया। यदि स्वर पहले आता है, अरे पहले आएगा तो किसके पहले आएगा? किसके पहले आएगा? व्यंजन के। किसके पहले? व्यंजन के। यदि स्वर व्यंजन के पहले आता है तो उसे बी फोर में लगाया जाता है, बी फोर में लगाया जाता है। यदि स्वर पहले आता है तो उसे किधर को लगाया जाएगा रे? बी फोर में लगाया जाएगा। जैसे शब्द उदाहरण में आपको बता रहा हूं, उदाहरण समझ लोगे तो हर चीज आप समझ लोगे। पहला उदाहरण आता है जैसे अक, जैसे आ गया अपने पास में एक, जैसे आ गया ईख, जैसे आ गया अपने पास में एट, जैसे आ गया अपने अध्य, जैसे आ गया अप। ये कुछ उदाहरण मैंने लिए हैं जिनके अंदर क्या आ रहा है, आपके स्वर पहले आ रहा है, पहले आ रहा है, किधर आ रहा है पहले? बिफोर में। तो इन स्वरों का प्रयोग भी कहां किया जाएगा? बिफोर में किया जाएगा। किधर को किया जाएगा रे? बिफोर में किया जाएगा। और कैसे किया जाएगा वो चीज मैं आपको बता देता हूं, कैसे किया जाएगा वो चीज आपके सामने है। कै अपन कैसे बना रहे थे, एक लाइन के बेस पे जब अपन आड़ी रेखा बनाते हैं तो वो क्या पढ़ा जाता है? कै पढ़ा जाता है। क्या पढ़ा जाता है? कै पढ़ा जाता है। और यहां पे कै से पहले क्या आ रहा है? ए आ रहा है। क्या आ रहा है? ए आ रहा है। तो ए देखो यहां पे पड़ा है कौन से स्थान पे? एक नंबर स्थान पे। और एक नंबर स्थान पे किधर को बनाना है? बी फोर में बनाना है। कहां बनाना है? बी फोर में। तो एक नंबर स्थान पे बी फोर में एक बिंदु बना दोगे तो उसका मतलब क्या पढ़ा जाएगा? अक पढ़ा जाएगा। क्या पढ़ा जाएगा? अक पढ़ा जाएगा। ध्यान रखना। नेक्स्ट है एक, तो ए, तो एक कौन से स्थान का स्वर है? दो नंबर स्थान का स्वर है। कौन से स्थान का? दो नंबर स्थान का। तो दो नंबर स्थान ध्यान रखना बी फोर में कहां होता है? इधर होता है। कहां होता है? बीच में होता है, ऊपर की तरफ।
नेक्स्ट आ रहा है इख, तो ख आ रहा है तो कटा हुआ व्यंजन है, ध्यान रखना। अब ई, ई कौन से स्थान पे आ रहा है आपके? तीन नंबर स्थान पे आ रहा है। कौन से नंबर स्थान पे? तीन नंबर स्थान पे आ रहा है, तो तीन नंबर स्थान बी फोर के अंदर आएगा, ऊपर की तरफ। कहाँ आएगा? ऊपर की तरफ। ध्यान रखना ये स्थान मैंने आपको बता रखे हैं प्रीवियस वीडियो के अंदर, वही स्थानों का आपको क्या करना है, प्रयोग करना है और अच्छे से एक एक चीज को ध्यान से समझ के प्रयोग में लाना है। ये चीजें परमानेंट आपको क्या हो जाएगी, याद हो जाएगी। उसके बाद में ट आ रहा है तो ट ऊपर से नीचे की ओर बढ़ता है, दो दिशाएं हैं बिफोर और आफ्टर। ऊपर से नीचे बन रहा है तो ऊपर से नीचे एक दो तीन अपन को दिशाएं डिफाइन करनी है, यानी इसके स्थान डिफाइन करने। ए आ रहा है तो ए दो नंबर स्थान पे आ रहा है तो दो नंबर स्थान बिफोर में बीचों बीच होगा, ये रहा एट। अध आ रहा है तो ध आपको बनाना है, ध्यान रखना कोई सा भी ध बना लेना। बिफोर के अंदर ध्यान रखना ए का स्वर एक नंबर स्थान पे होता है, तो एक नंबर स्थान पे जब अपन छोटा सा बिंदु बनाएंगे तो वो डिफाइन करेगा किसको, अध को। दूसरा ध ध्यान रखना इधर बनाते हैं अपन दूसरी दिशा, तो उसमें भी सेम ही क्या होंगे, स्थान होंगे। क्या होंगे, स्थान होंगे, जो अपन को ध्यान में रखना है। अप आ रहा है तो प ऊपर से नीचे की ओर बढ़ता है, दो दिशाएं आपको बताई हुई है, बिफोर इधर वाला, आफ्टर उधर वाला। पहले पहले जिस साथ से शुरुआत करते हैं वो पहले, और जहां पे अंत होता है वो क्या है, बाद में। तो ए एक नंबर स्थान पे जब अपन एक वृत्त बनाते हैं, छोटा सा बिंदु, उसको क्या पढ़ते हैं अपन, अप पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं, अप पढ़ते हैं। ये कुछ उदाहरण मैंने आपको बताए हैं। अब उदाहरण अपन देख रहे हैं तो कुछ और भी उदाहरण ले लेते हैं इधर, आराम से अपन एक एक चीज को समझ के करेंगे। जब तक हमें समझ में नहीं आती तब तक अपन क्या नहीं करेंगे, आगे नहीं बढ़ेंगे। क्या नहीं करेंगे, आगे नहीं बढ़ेंगे। नेक्स्ट कुछ उदाहरण और ले लेता हूं मैं। ईट, ईट ले लिया अपन ने, नहीं लिया। जैसे आ गया अपने पास में इससे पहले स्वर आ रहा है, जैसे आ गया अम या अन्न, जैसे आ गया अपने पास में ईप, ठीक है। ये कुछ और उदाहरण अपन ले रहे हैं। तो कैसे बनाना है, पहले आपको व्यंजन बनाना है ट, बी फोर में ध्यान रखना तीन नंबर स्थान ई पे ये रहा कॉर्नर ही कॉर्नर के अंदर बी फोर में, इधर वाला क्या होगा ईट। इस आ रहा है तो स आप बनाओ और ई तीन नंबर स्थान पे किधर बनाना है, बी फोर में बनाना है। किधर बनाना है, बी फोर में। तो ये चीज आपको बता रखी है, कोई भी व्यंजन हो बी फोर वाला हिस्सा किधर वाला, अपना जो लेफ्ट हैंड होता है।
अन आ रहा है तो नया आपको बनाना है, एक नंबर स्थान बिफोर में ऊपर की तरफ होता है तो यहाँ पे पढ़ा जाएगा अन। ई पा रहा है तो प आपको बनाना है और तीन नंबर स्थान पे एक बिंदु बनाना है वृत्ति, तो पढ़ा जाएगा ईप। दोस्तों इतने उदाहरण काफी है, तो अपन इसी का नेक्स्ट जो पार्ट है वो करते हैं। इनकी आप अच्छे से प्रैक्टिस करना, समझ में नहीं आता है कोई भी चीज, कोई भी चीज आपको समझ में नहीं आए तो आप कमेंट बॉक्स में अवश्य कमेंट करें कि आपको कौन सी चीज समझ में नहीं आई, उसको अपन क्या करेंगे दोबारा से लेंगे, या फिर हमारे जो नंबर आपको दे रखे हैं उन नंबरों पे आप डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं। चाहो तो आपको समय मिले तो कॉल भी आप उस नंबर पे कर सकते हो, एक दो घंटे के अंदर आपका रिप्लाई जरूर दिया जाएगा। आगे जो नेक्स्ट नियम आता है वो नियम आपके सामने आ रहा है, रूल नंबर दो। रूल नंबर दो क्या कहता है? रूल नंबर दो क्या कहता है? यदि स्वर व्यंजन के बाद यानी व्यंजन के साथ आता है तो वह हमेशा आफ्टर में बनाया जाता है। ये नियम क्या कर लेना है, आपकी नोटबुक के अंदर ये नियम लिखा होना चाहिए और ये नियम वही बताऊंगा जो आपको परमानेंट क्या हो जाए, खोपड़ी के अंदर छप जाए, वही नियम आपके सामने रखने वाला हूं। आफ्टर बाद, यदि बाद में आ रहा है तो अपन को किधर को बनाना है, आफ्टर में बनाना है। तो अपन ने कौन कौन से बनाना है, ए, ए, ई, ए, ए और आई, और अपने पास में क्या है, ई और बड़ा ई, एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर, तीनों स्थान आपको बता चुका हूं। बिफोर और आफ्टर का आपको ध्यान रखना है, ध्यान रखना बिफोर और आफ्टर किससे डिफाइन होते हैं, एक छोटे से बिंदु से डिफाइन होते हैं। किससे डिफाइन होते हैं, एक छोटे से बिंदु से डिफाइन होते हैं। ये चीज आपको याद होनी चाहिए दोस्तों, क्या होनी चाहिए, याद होनी चाहिए। यदि ये चीज आपको याद है, ये चीज यदि आपको याद है, इसका कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया, तो दुनिया का कोई भी नाम आप stenography में इजीली क्या कर सकते हैं, बना सकते हैं।
तो आइए अपन आगे देखते हैं इसी के कुछ उदाहरण। आफ्टर बाद में, इधर ध्यान रखना आप, ये रहा बाद में, और बाद को अंग्रेजी में क्या बोलते हैं? आफ्टर। यदि स्वर व्यंजन के बाद या फिर व्यंजन के साथ आता है तो उसे किधर लिखा जाता है? आफ्टर में लिखा जाता है। किधर लिखा जाता है? आफ्टर में लिखा जाता है। उदाहरण के लिए अपन ले लेता हूं, जैसे सी, जैसे आ गया टी, जैसे आ गया टे, जैसे आ गया मे, जैसे आ गया पे, जैसे आ गया अपने पास में। और उदाहरण ले लेते हैं अच्छे से, अच्छे अच्छे उदाहरण लेंगे अपन, ताकि आपके लिए समझने में क्या हो जाए, हर चीज इजी हो जाए। उसके बाद में अपन ई का उदाहरण ले चुके हैं, ई का अपन की भी ले सकते हैं, ये भी उदाहरण है। उसके बाद में अपन क्या करेंगे, और उदाहरण लेंगे। की के बाद में अक का लेते हैं तो क है, क के अंदर ऑलरेडी ए जुड़ा हुआ है, तो इसको बनाने की अपने को जरूरत नहीं पड़ती है। आगे अपने पास में आ रहा है जैसे ई आ गया, टी आ गया, की आ गया, पी आ गया। आपके पी नहीं आया तो पी ले लेते हैं, आपके मे नहीं आया मे आ गया, आपके आ गया टे आ गया, आपके आ गया के, तो के ले ले लेते हैं, नहीं आया तो अपन ले लेते हैं अपने पास में ये आ रहा है तो ये ले लेते हैं अपने पास में, और आ रहा है अपने पास में रे आ रहा है तो रे भी अपन ले लेते हैं। इधर को क्या ले लेते हैं, रे भी ले लेते हैं। ये रे भी ले लिया, ये अपन ने ले लिया, आपके डे भी ले लिया, अपन ने ले लिया दी ले लिया, अपन ने ले लिया धी, घी ले लिया, घी, घी, घी होता है ना जो छाछ बना के निकाला जाता है उसको बोला जाता है घी, घी भी ले लिया अपन ने। और क्या लेना रे, और लेना अपन को वे लेना, क्या लेना, वे लेना। तो इधर कौन से स्वर काम में ले रहा हूं मैं, केवल और केवल पांच ही स्वरों का आपको प्रयोग करना बता रहा हूं। अच्छे से यदि वो चीज सीख गए तो आगे वाले पांच स्वर, पांच और दो सात स्वर और रहेंगे, वो भी आप विश्वास मानो वो भी आप पांच मिनट में सीख जाओगे यदि इनकी प्रैक्टिस आपने अच्छे से कर ली तो। तो आइए देखते हैं स्वरों का ज्ञान। सी आ रहा है, स आपको बनाना है, दोनों ले लेते हैं। स आपने बनाया, आफ्टर में उधर वाला हिस्सा है तो उधर आपको तीन नंबर स्थान पे ई का स्वर आ रहा है तो तीन नंबर स्थान अपन को क्या करना है, काम में लेना है। सी अपन चाहे तो ये वाला भी बना लेंगे, लेकिन स्थान उधर वाला ही रहेगा। टी आ रहा है तो टैपे ई का स्वर, तीन नंबर स्थान पे आफ्टर का हिस्सा। टे आ रहा है तो आफ्टर में बनाना है बिंदु, मे आ रहा है तो मे भी आफ्टर में बनाना है, पे आ रहा है तो प पे एक का स्वर दो नंबर स्थान पे कहां बनाना है, आफ्टर में बनाना है। की आ रहा है तो क पे आफ्टर में तीन नंबर स्थान पे एक छोटा सा वृत्त बनाएंगे तो क्या पढ़ा जाएगा, की पढ़ा जाएगा। केवल क आ रहा है तो क के अंदर ए लगाने की आपको जरूरत नहीं है, क्योंकि ए ऑलरेडी उसके अंदर जुड़ा हुआ है दोस्तों, ए ऑलरेडी उसके अंदर क्या हो रखा है, जुड़ा हुआ है। नेक्स्ट आ रहा है पी, तो प आपको बनाना है और ई का स्वर तीन नंबर स्थान पे बनाना है तो पढ़ा जाएगा पी। के आ रहा है, क पे ए का स्वर है तो दो नंबर स्थान पे आपको क्या करना है, ए का स्वर बनाना है। आगे अपने पास में आ रहा है ये, तो ये बना के आपको दो नंबर स्थान पे आफ्टर में बनाना है तो पढ़ा जाएगा ये। यदि आए अये, यदि आए अये तो ए बिफोर के अंदर एक नंबर स्थान पे बनेगा, ध्यान रखना ए बिफोर में। और ये आ रहा है तो आफ्टर के अंदर दो नंबर स्थान पे क्या बनेगा, ए का स्वर बनेगा। आगे आ रहा रे, तो रे आपको बनाना है, दो नंबर स्थान पे एक बिंदु बनाना है आफ्टर के अंदर तो पढ़ा जाएगा रे। डे बन रहा है, ध्यान रखना डे गहरी रेखा बनती है आपके, तो डे दो नंबर स्थान पे अपन क्या करेंगे, एक बिंदु बनाएंगे तो पढ़ा जाएगा डे। द आ रहा है तो तय थे द अपने पास में कौन सी रेखा है, गहरी रेखा आप बनाते हो, दो नंबर तीन नंबर स्थान पे कौन सा स्वर है, ई का स्वर, तो ये भी ध्यान रखना आफ्टर में ही आएगा, आफ्टर दोनों में सेम डायरेक्शन में है। ऐसा कंफ्यूज मत हो जाना कि इसका मुंह है उधर बन रहा है, इसका मुंह है उधर बन रहा है, तो दोनों के अंदर अपन अलग अलग कर दे, तो ऐसी खोपड़ी के अंदर कोशिश भी नहीं करनी है। घी आ रहा है तो घ आपको बनाना है काट के और अंत में ई का स्वर बनाना है। वे आ रहा है तो वह बना के ए का स्वर अपने को बनाना है तो पढ़ा जाएगा वे। दोस्तों इन पांच स्वर की आप अच्छे से प्रैक्टिस करना, तभी आगे बढ़ना, अन्यथा आगे मत बढ़ना। इन स्वरों की क्या करनी है दोस्तों, आपको अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। ये पांच स्वर मैंने आपको बताए हैं। नेक्स्ट जो आगे के पांच स्वर हैं वो अपन लेंगे नेक्स्ट क्लास में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।